Hello everyone, welcome back to my channel. So आइए आज की इस वीडियो में क्लास टेंथ विषय हिंदी का चैप्टर vish ke dant का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए वीडियो को यहीं से स्टार्ट करते हैं। सो पहला क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर वन कि vish ke dant के लेखक कौन है। सो इसका आंसर हो जाएगा option number C Nalin Vilochan Sharma. Option number C इसका राइट आंसर होगा, नलिन विलोचन शर्मा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है vish ke dant कौन सी विधा है। सो इसका आंसर हो जाएगा कहानी है। ठीक है, क्या है? कहानी है। सो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है नलिन विलोचन शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था। सो इसका आंसर हो जाएगा पटना में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है vish ke dant के मुख्य पात्र कौन है। तो इसका आंसर हो जाएगा खोखा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है खोखा का दूसरा नाम क्या है। सो खोखा का दूसरा नाम खोखा ही है। सो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा कि खोखा का दूसरा नाम क्या है, खोखा है। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है कासू किसका पुत्र था। तो कासू किसका पुत्र था? तो कासू सेन साहब का पुत्र था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, सेन साहब का पुत्र था। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है गिरधरलाल सेन साहब के फैक्ट्री क्या था। तो वो क्या था? एक किराना था। ओके, किरानी था। ठीक है, सो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, किरानी था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, मदन किसका बेटा था। मदन किसका बेटा था? तो इसका हो जाएगा Girdhar Lal. Option number B इसका राइट आंसर होगा, मदन गिरधर लाल का बेटा था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। खोखा किन मामलों में अपवाद था? अपवाद था मतलब एक्सेप्शन, उल्टा था। तो खोखा था घर के नियमों की धज्जियां उड़ाने में, है ना, अपवाद में था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी घर के नियमों की धज्जियां उड़ाने में। ठीक है, खोखा क्या था? अपवाद था। ओके, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, खोखा के दांत किसने तोड़ डाले? तो इसका आंसर हो जाएगा Madan. Option number B Madan ने तोड़ डाले खोखा के दांत। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है मदन ने खोखा की कितनी दांतें तोड़ डाली, तोड़ डाले? तो इसका आंसर हो जाएगा दो। Option number B right answer होगा, दो दांतें मदन ने खोखा की तोड़ डाले। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है सेन साहब की नाई मोटर कार किसने की थी? मोटर कार किसने की थी? सेन साहब की नाई मोटर कार किसने की थी, कितने की थी? ओके, तो कितने की थी? तो इसका हो जाएगा पचहत्तर सात साढ़े सात हज़ार। तो ऑप्शन नंबर सी सात हज़ार पाँच सौ की थी। ठीक है, सेन साहब की नाई मोटर कार सात हज़ार पाँच सौ की थी। Option number C right answer होगा।
नेक्स्ट है, सेन साहब की मोटर कार किस रंग की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, काले रंग की थी। नेक्स्ट है, सेन साहब खोखा को क्या बनाना चाहते थे? तो इंजीनियर बनाना चाहते थे, ऑप्शन नंबर बी राइट आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, सेन साहब के आंखों के तारों तारा कौन था? सेन साहब के आंखों का तारा कौन था? तो खोखा था, option number B right answer होगा। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है, सेन साहब किस तरह के आदमी थे? तो वो एक तानाशाह थे, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। सेन साहब किस तरह के आदमी थे? तानाशाह आदमी थे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है, मदन और कासू के बीच झगड़े का क्या कारण था? तो इसका आंसर हो जाएगा लट्टू खेलने की ललक, option number C right answer होगा, लट्टू खेलने की ललक। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, मदन के लिए क्या खाना मामूली बात है? मदन के लिए क्या खाना मामूली बात है? तो इसका आंसर हो जाएगा मार, तो option number B right answer होगा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, झोपड़ी और महल के लड़ाई में अक्सर कौन जीतता है? तो महल वाले, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, महल वाले जीतता है हमेशा झोपड़ी और महल के लड़ाई में। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, मोटर कार को अगर खतरा था तो किस किससे था? मोटर कार को अगर खतरा था तो किससे था? तो कासू से था, option number C right answer होगा, कासू से। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, नलिन विलोचन शर्मा का जन्म कब हुआ था? आंसर हो जाएगा 18 फरवरी 1916। तो 18 फरवरी 1916 ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, खोखा किस कहानी का पात्र है? तो इसका आंसर हो जाएगा vish ke dant, ऑप्शन नंबर ए, vish ke dant. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, खोखा ना उम्मीद बुढ़ापे का क्या था? सहारा, ना उम्मीद बुढ़ापा का सहारा था, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमा कौन थी? तो सीमा क्या थी? सेन साहब की बेटी थी, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। सीमा क्या थी? सेन साहब की बेटी थी। नेक्स्ट है, सेन साहब की गाड़ी कौन छू रहा था? तो आंसर हो जाएगा Madan, option number C, Madan छू रहा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस्टर सिंह गाड़ी की हवा किसने निकाल दी थी? मिस्टर सिंह की गाड़ी की हवा किसने निकाल दी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, कासू ने। ठीक है, कासू ने। सो, आज की इस वीडियो में इतना ही। आज की इस वीडियो में 26 इंपॉर्टेंट vish ke dant से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोगों ने देखा है, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो, इसी प्रकार हम लोग नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे। आज के लिए इतना ही। सो थैंक यू. वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Okay, so thank you.